हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके सामने गौरव मिगलानी। इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं Consumer Protection को लेकर एक केस स्टडी। ये केस स्टडी आपको स्क्रीन पर नजर आ ही रही होगी। तो इस केस स्टडी के अकॉर्डिंग पलक एक कंज्यूमर है जिसको हेयर ऑयल की जरूरत है। ये हेयर ऑयल खरीदने के लिए एक शॉपकीपर के पास जाती है। शॉपकीपर के पास हालांकि हेयर ऑयल की काफी सारी वेराइटीज रखी हुई हैं, पर फिर भी शॉपकीपर ने क्या किया, पलक को फोर्स किया और एक पार्टिकुलर हेयर ऑयल सेल कर दिया। हालांकि पलक के पास एक राइट है कि अपने प्रोडक्ट को सिलेक्ट करने का, कि कोई भी प्रोडक्ट परचेज करे, अपनी मर्जी से सिलेक्ट कर सकती है, किसी से भी फोर्स होने की जरूरत नहीं है। पर फिर भी शॉपकीपर ने क्या किया, उसको फोर्स किया और प्रोडक्ट उसको सेल कर दिया। हालांकि पलक की इसमें मर्जी नहीं थी, पलक ने यस भी नहीं की थी, फिर भी दुकानदार ने क्या किया, उसको प्रोडक्ट सेल कर दिया। तो क्वेश्चन में हमसे यही पूछा जा रहा है कि ऐसा कौन सा राइट है पलक का जिसका उल्लंघन किया गया है, वो कौन सा अधिकार है पलक का जिसको छीना गया है। आपको बताना है उस अधिकार का नाम, उस राइट का नाम, प्लस उसको एक्सप्लेन भी करना है। सिंपल सी बात है, Consumer Protection एक्ट के अकॉर्डिंग हमने पढ़ा था कि एक कंज्यूमर के काफी सारे राइट्स होती हैं, छह राइट्स प्लस दो राइट्स, आठ राइट्स हमने स्टडी किए थे। उन राइट्स का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है। तो उसमें से जो हमारा थर्ड राइट था, कौन सा था, राइट टू चूज, चुनने का अधिकार। मतलब जब भी हम कोई प्रोडक्ट या सर्विस को खरीदने के लिए जाते हैं तो हमारी मर्जी होती है कि हम कोई भी प्रोडक्ट परचेज कर सकते हैं, कोई भी हमें फोर्स नहीं कर सकता कि भाई यही पार्टिकुलर प्रोडक्ट को ही खरीदना है। हम अपनी मर्जी के मालिक होते हैं, हम कोई भी प्रोडक्ट परचेज डेफिनेटली कर सकते हैं। प्लस मैं आपको फिर से बता रहा हूं, कोई भी प्रोडक्ट खरीदने के लिए हमें मजबूर नहीं कर सकता। तीसरी बात, जब आप दुकानदार के पास जाते हो, आपने खरीदना तो हेयर ऑयल था, अब हेयर ऑयल की काफी सारी वेराइटीज उसके पास रखी हुई हैं, तो दुकानदार को चाहिए कि सारी वेराइटीज आपको दिखाए। अब उस वेराइटी में से कौन सा मुझे सेलेक्ट करना है वो मेरी मर्जी। तो मार्केटियर को, सेलर को आपके सामने सारी वेराइटीज को भी रिप्रेजेंट करना है, प्लस सेलेक्ट करने का अधिकार, प्रोडक्ट चूज करने का जो राइट है वो मेरे पास है। तो डेफिनेटली इस केस के अंदर पलक एक कंज्यूमर है और एक कंज्यूमर का कौन सा अधिकार है जिसका उल्लंघन हुआ है, राइट टू चूज, चुनने का अधिकार।